गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लेसन नंबर फाइव मीरा के पद, उसका स्वाध्याय करेंगे। स्वाध्याय का पहला प्रश्न एक एक वाक्य में प्रश्न जवाब। फर्स्ट, मीराबाई किसकी भक्ति करती थी? आंसर, मीराबाई श्री कृष्ण की भक्ति करती थी। सेकंड, मीराबाई को कौन सा धन मिल गया है? आंसर, मीराबाई को राम रतन धन मिल गया है। थर्ड, पैरों में घुंघरू देखकर मीरा की सास ने उन्हें क्या कहा? आंसर, पैरों में घुंघरू देखकर मीरा की सास ने उन्हें कुलनाशी कहा। फोर्थ, मीरा को विष का प्याला किसने भेजा? आंसर, मीरा को विष का प्याला राणा ने भेजा। फिफ्थ, किसकी कृपा से मीरा ने राम रतन धन पाया है? आंसर, सतगुरु की कृपा से मीरा ने राम रतन धन पाया है। सिक्स, मीरा ने किसके साथ बैठकर लोक लाज खोई? आंसर, मीरा ने साधु संग बैठकर लोक लाज खोई। मीरा क्या देखकर राजी हुई? आंसर, मीरा भगत देखकर राजी हुई। एट, क्या देखकर मीरा को रोना आया? जगत देखकर मीरा को रोना आया। नाइन्थ, मीरा किसे जन्म जन्म की पूंजी मानती है? आंसर, मीरा राम रतन धन को जन्म जन्म की पूंजी मानती है। टेंथ, मीरा ने प्रेम बेली किससे सींची? आंसर, मीरा ने आंसुओं से प्रेम बेली सींची। इलेवन, सत की नाव का खेवनहार कौन है? आंसर, सत की नाव का खेवनहार सतगुरु है। क्वेश्चन टू, दो तीन वाक्यों में प्रश्नों के उत्तर लिखिए। फर्स्ट, गिरधर गोपाल की भक्ति करते हुए मीराबाई ने किस किस का त्याग किया? आंसर, मीराबाई ने श्री कृष्ण को अपने जीवन का एकमात्र आधार बना लिया था। इसके लिए उन्होंने अपना सर्वस्व त्याग दिया था। उन्होंने अपने भाई, बंधु, परिवार तथा नाते रिश्ते के सभी लोगों का त्याग कर दिया था। सेकंड, मीरा के राम रतन धन की क्या विशेषताएँ है? आंसर, मीराबाई ने सदगुरु की कृपा से राम रतन धन नामक अमूल्य वस्तु प्राप्त की थी। मीराबाई उसे अपने जन्म जन्मांतर की पूंजी मानती है। इस धन की ये विशेषताएँ है कि यह न तो खर्च होता है और न कोई इसे चुरा सकता है। इसमें रोज रोज सवाई वृद्धि होती है। थर्ड, मीरा इस भवसागर को किस प्रकार पार करना चाहती है? आंसर, मीराबाई को अपने सदगुरु पर अपार श्रद्धा है। वे उन्हें ही भगवत भक्ति प्राप्त कराने का आधार मानती है। वे सत्य की उस नाव पर बैठकर भवसागर पार करना चाहती है, जिसके खेवनहार उनके सदगुरु होंगे। क्वेश्चन थर्ड, पाँच छह वाक्य में उत्तर। फर्स्ट, भक्ति के मार्ग में कौन सा संकट आया, उससे वह कैसे पार हुई? आंसर, मीरा श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति। कृष्ण के प्रेम में डूबकर उन्होंने सारी दुनियादारी भुला दी थी। मीरा कृष्ण की भक्ति में दीवानी हो गई थी। यह सब राणा जी को पसंद नहीं आया। उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए जहर से भरा हुआ प्याला उनके पास भेजा। मीरा इससे विचलित नहीं हुई। उन्होंने यह जहर हंसते हंसते पी लिया, पर इस जहर का मीरा पर कोई असर नहीं हुआ। सेकंड, मीरा के पदों के आधार पर सदगुरु की महिमा का वर्णन कीजिए। आंसर, कहावत है बिना गुरु ज्ञान न होई। गुरु का महत्व सभी ने माना है। मीराबाई ने सदगुरु को बहुत महत्व दिया है। मीरा सांसारिक जीवन को त्याग कर अपने आराध्य देव श्री कृष्ण की भक्ति पाकर मगन है। वे इसे रत्न की उपमा देती है। वे इस अनमोल वस्तु को प्राप्त कराने का श्रेय अपने सदगुरु को देती है।
और कहती है कि राम रतन रूपी धन उन्हें उनके सदगुरु की कृपा से प्राप्त हुआ है। सदगुरु की कृपा इस संसार रूपी सागर में नाव के समान है। इस नाव में बैठकर मीरा सुरक्षित रूप से इस भवसागर को पार करने के प्रति निश्चिंत है, क्योंकि इस नाव के खेवनहार उनके सदगुरु हो गए। इस प्रकार मीरा के पद में सदगुरु को बहुत महत्व दिया गया है। थर्ड, भक्ति में लीन मीरा को लोग क्या क्या कहते थे और क्यों? आंसर, मीराबाई श्री कृष्ण के प्रेम में रंगते रंगते संसार के प्रति विरक्त हो गई थी। मीरा श्री कृष्ण के प्रेम में पैरों में घुंघरू बांधकर नाचती थी। यह देखकर लोग उन्हें पागल कहने लगे थे। वे साधुओं की संगति में बैठती थी। यह देखकर लोग उनकी खिल्ली उड़ाया करते थे। उनकी सास और राणा को मीरा का भक्ति भाव बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, इसलिए सास उन्हें कुलनाशी कहती थी और राणा को लगता था कि ऐसे प्राणी को जीवित ही नहीं रहना चाहिए। इसलिए उन्होंने मीरा को जान से मारने के लिए विष का प्याला ही भेज दिया था। इस प्रकार भक्ति भाव में लीन मीरा को लोग तरह तरह से संबोधित करते थे। क्वेश्चन फोर्थ, उचित जोड़ मिलाइए। भगत देख राजी हुई तो जगत देखी रोई। मीरा के प्रभु गिरधर नागर तो हरखी हरखी जस गायो। वस्तु अमोलक दी मेरे सदगुरु, कृपा कर अपनायो। फिफ्थ, आशय स्पष्ट कीजिए। उसमें फर्स्ट, जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सभी खोवाई। उसका आंसर, मीराबाई अपने आराध्य देव श्री कृष्ण के प्रेम की दीवानी है। उन्हें प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपने भाई, बंधु, परिवारजनों और सभी सगे संबंधियों से रिश्ता तोड़ लिया है। उन्होंने तरह तरह की बदनामियां सही है और लाज शर्म सबको तिलांजलि दे दी है। कहने का अर्थ यह है कि उन्होंने अपना सर्वस्व गंवाकर अपने जन्म जन्मांतर की राम नाम रूपी अमूल्य पूंजी प्राप्त की है। यह ऐसी पूंजी है जिसका कोई जोड़ नहीं है। सेकंड, सत की नाव खेवटिया सतगुरु भवसागर तरी आयो। उसका आंसर, सच्चाई मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है। यदि कोई व्यक्ति सच्चे मन से अपने आराध्य देव का ध्यान करे और उसे सदगुरु का सहयोग प्राप्त हो तो व्यक्ति को भवसागर से मुक्ति पाना कठिन नहीं है। मीराबाई को अपने सदगुरु पर अटूट विश्वास है। उनके लिए सदगुरु की कृपा इस संसार रूपी महासागर में नाव के समान है। इस नाव के सहारे वे सुरक्षित रूप से इस भवसागर को पार कर लेगी, इस बात का उन्हें पूरा विश्वास है। समास का प्रकार बताइए। फर्स्ट, गिरिधर तो गिरि को धारण करने वाला यानी तत्पुरुष। साधु संग, साधु का संग तत्पुरुष। प्रेम बेली, प्रेम रूपी बेली कर्मधारय। अमोलक जिसका कोई मोल ना हो बहुव्रीहि। भवसागर भवरूपी सागर कर्मधारय। गोपाल गो का पाल यानी कि तत्पुरुष। राम रतन राम रूपी रतन यानी कर्मधारय। लोक लाज लोगों की लाज तत्पुरुष। कुल नासी कुल की नासी तत्पुरुष। अविनाशी जिसका कोई विनाश न हो बहुव्रीहि। शब्द समूह के लिए एक शब्द बताइए। उसमें फर्स्ट अच्छा सच्चा व्यक्ति तो साधु। सेकंड भक्ति करने वाला तो भक्त। थर्ड नाव चलाने वाला तो खेवटिया। फोर्थ पाँव में पहनने का एक गहना तो घुंघरू। फिफ्थ गिरी को धारण करने वाला तो गिरिधर। सिक्स गायों को पालने वाला तो गोपाल। सेवन जिसका कोई मूल्य न हो तो अमोलक। एट नदी आदि पार करने का साधन तो नाव।
भाववाचक संज्ञाएं बताइए। उसमें साधु साधुता, बंधु बंधुत्व, भक्त भक्ति, सींचना सिंचाई, मग्न मग्नता, फैलना फैलाव, खर्चना खर्च, प्रभु प्रभुता, दास दासता, मिलना मिलन, रोना रुलाई। कर्तृवाचक संज्ञाएं बताइए। चोरी चोर, खेना खेवटिया, देना दाता, गोपालन गोपालक, गाना गायक, नाच नचवैया, तैरना तैराक। पर्यायवाची शब्द बताइए। बंधु भाई, जगत दुनिया, जल वारी, अमोलक अनमोल, दासी नौकरानी, दूसरा अन्य, संग साथ, बेल लता, पूंजी दौलत, दिन दिवस, खेवटिया नाविक। विलोम शब्द बताइए। उसमें साधु असाधु, आंसू मुस्कान, प्रेम घृणा, विष अमृत, चोर साहूकार, तैरना डूबना, दासी स्वामिनी, हंसी रुलाई, खर्च आमदनी। मुहावरों के सही अर्थ बताइए। फर्स्ट, पूंजी पाना तो धन कमाना। सेकंड, भवसागर तरना तो जीवन मृत्यु के फेरे से मुक्त होना। थर्ड, यश गाना तो किसी की बड़ाई करना। फोर्थ, सवाया बढ़ाना तो बहुत अच्छा लाभ होना।